ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करेंगे मनोरंजन की तरफ। Adah Sharma star upcoming film the Kerala story को लेकर शुरू हुए विवाद अब थमने का नाम ही नहीं ले रहे, जहां लगातार फिल्म के खिलाफ कोर्ट में याचिकाएं दायर हो रहे हैं, वहीं सोशल मीडिया पर राजनीति और फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े लोग आपस में भिड़ रहे हैं। हाल ही में कांग्रेस नेता शशि थरूर ने फिल्म मेकर्स पर गंभीर आरोप भी लगाए हैं। वहीं अब दी कश्मीर फाइल्स के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने the Kerala story को सपोर्ट करते हुए शशि थरूर को करारा जवाब भी दिया है। सुपरस्टार नागार्जुन के छोटे बेटे और नागा चैतन्य के भाई अखिल अक्किनेनी की फिल्म एजेंट बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई है। इसी शुक्रवार को तेलुगु और मलयालम में रिलीज हुई इस फिल्म ने 5 दिनों में 9 करोड़ 21 लाख रुपए का ही कलेक्शन किया। इतना ही नहीं, सुरेंद्र रेड्डी के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म की हालत इतनी खस्ता है कि मंगलवार को रिलीज के 5वें दिन इसने महज 25 लाख ही कमाए हैं। जाहिर तौर पर फिल्म ऐसी उम्मीद बिल्कुल नहीं थी, लेकिन चौंकाने वाली खबर यह है कि मेकर्स ने बॉक्स ऑफिस का हाल देखते हुए इस फिल्म को इसी महीने OTT पर रिलीज करने का फैसला किया है। एजेंट ने अखिल अक्किनेनी के साथ मलयालम फिल्मों में मेगा स्टार मम्मूटी, डीनो मोरिया, साक्षी वेदा और विक्रमजीत विर्क की भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। ये एक एक्शन स्पाई फिल्म है। फिल्म की हालत जहां सिनेमा घरों में पस्त है, वहीं ममूटी और अखिल के फैंस भी खासे नाराज हैं। इसी को देखते हुए फिल्म के प्रोड्यूसर अनिल सुनकारा ने फिल्म फैंस से माफी भी मांगी है। ये स्पाई एक्शन थ्रिलर फिल्म 19 मई से सोनी लिव पर स्ट्रीम की जाएगी। आमतौर पर फिल्म को थिएटर में रिलीज के 8 हफ्ते बाद ही OTT पर रिलीज किया जाता है, लेकिन साझा रहा कि बॉक्स ऑफिस की कमाई देखते हुए इस फिल्म को OTT rights बेचकर घाटे से निपटने का प्लान बनाया जा रहा है। एजेंट का बजट 80 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा और उनके पति विराट कोहली की जोड़ी को फैंस काफी पसंद करते हैं। इन कपल को फैंस बेस्ट जोड़ी में से एक भी मानते हैं। हाल ही में अनुष्का शर्मा को लखनऊ में मैच देखते हुए भी स्पॉट किया गया था। हाल ही में विराट कोहली और अनुष्का शर्मा का एक नया वीडियो वायरल हो रहा है, जिसे फैंस काफी पसंद भी कर रहे हैं। बता दें, इस वीडियो में कपल को मंदिर में देखा जा सकता है। इससे पहले भी कई बार विराट कोहली और अनुष्का शर्मा को मंदिर में स्पॉट किया गया था, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल होता है। इस वीडियो में कपल एक बार फिर मंदिर में दर्शन करने पहुंचा है। अनुष्का और विराट कोहली के ये वीडियो आते ही सोशल मीडिया पर जमकर ट्रेंड कर रहा है।
इस वीडियो को फैंस जमकर वायरल भी कर रहे हैं, साथ ही इस वीडियो में कमेंट की बारिश कर रहे हैं। कई लोग इस वीडियो को पुराना बता रहे हैं। इससे पहले भी अनुष्का शर्मा और विराट कोहली नीम करोली बाबा के दरबार पहुंचे थे, जिसका वीडियो वायरल हुआ था। हाल ही में हुए आईपीएल मैच में विराट कोहली, गौतम गंभीर और नवीन उल हक के बीच विवाद हुआ था। इस विवाद के बाद ये वीडियो काफी वायरल हो रहा है, जिसे फैंस काफी पसंद भी कर रहे हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस सोनाक्षी सिन्हा की ओटीटी डेब्यू सीरीज दहाड़ का रोंगटे खड़े कर देने वाला टीजर लॉन्च कर दिया गया। सीरीज के दमदार ट्रेलर में सोनाक्षी सिन्हा पुलिस की वर्दी में काफी जच भी रही हैं। रीमा कगाती और जोया अख्तर की इस सीरीज को रीमा कगाती ने रुचिका ओबरॉय के साथ मिलकर डायरेक्ट किया है। दहाड़ में सोनाक्षी सिन्हा, विजय वर्मा, गुलशन देवैया और सोहम शाह ने मुख्य किरदार निभाया है। धाकड़ 240 के से ज्यादा देशों में क्षेत्रों में 12 मई को प्राइम वीडियोस पर स्ट्रीम की जाएगी। वेब सीरीज दहाड़ के ट्रेलर की शुरुआत तनाव भरे माहौल से होती है। स्थानीय पुलिस स्टेशन में अंजलि भाटी और साथी पुलिस वाले एक अनजान सीरियल किलर की तलाश करते हुए नजर आ रहे हैं, जो खुलेआम घूम रहा है। सीरीज में अंजलि भाटी का किरदार सोनाक्षी सिन्हा निभा रही हैं। रहस्यमय तरीके से महिलाओं को लगातार गायब होने की घटनाओं के बाद अपराधियों को ढूंढने की मुहिम शुरू की जाती है। टीवी शो खतरों के खिलाड़ी के 13वें सीजन का सभी को बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इस स्टंट बेस्ड शो को शुरू होने में अभी कुछ वक्त है, लेकिन पहले से ही फैंस कयास लगाने में जुटे हैं कि कौन-कौन इसका हिस्सा बन रहा है। कुछ तो नाम भी कंफर्म कर दिए गए हैं। इसमें शिव ठाकरे से लेकर अंजुम फकीर और शीजान खान तक शामिल है। शीजान को विदेश जाने के लिए कोर्ट से अनुमति भी मिल गई है। हाल ही में शो के लिए तैयारी कर रहा है। किसी ने दरगाह जाकर जीत की मन्नत मांगी तो किसी ने अपना चलता हुआ शो भी छोड़ दिया। जानकारी के मुताबिक श्रीजान खान लगभग 4 महीने तक काम से दूर रहने के बाद जल्दी एक्शन में वापसी करेंगे। वो खतरों के खिलाड़ी के सीजन 13 के लिए चुने जाने वाले लेटेस्ट सेलिब्रिटी में से एक है। उनके टीवी शो अली बाबा दास्ताने काबुल में रिप्लेस किए जाने के बाद ये टीवी पर उनका पहला काम भी बताया जा रहा है। फिलहाल मनोरंजन में इतना ही। बने रहिए KKD news के साथ।